आज की इस वीडियो में हम footballer ronaldo के बारे में बात करेंगे, आपको इनकी जिंदगी की कहानी सुनाएंगे। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो जरूर लाइक करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro एक पुर्तगाली फुटबॉल सुपरस्टार हैं। 2003 तक, जब वह सिर्फ 16 साल का था, Manchester United ने उसे साइन करने के लिए 12 पाउंड मिलियन, 14 मिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक का भुगतान किया, जो उसकी उम्र के खिलाड़ी के लिए एक रिकॉर्ड फीस थी। 2004 एफए कप फाइनल में रोनाल्डो ने मैनचेस्टर के लिए पहले तीन गोल किए और उन्हें चैंपियनशिप पर कब्जा करने में मदद की। उन्होंने 2008 में गोल करने का फ्रेंचाइजी रिकॉर्ड बनाया। इससे पहले रियल मैड्रिड ने अगले वर्ष उनकी सेवाओं के लिए रिकॉर्ड 131 मिलियन डॉलर का भुगतान किया था। उनकी कई उपलब्धियों में उन्होंने वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए रिकॉर्ड पाँच बैलन डी और पुरस्कार जीते हैं और पुर्तगाल को 2016 की यूरोपीय चैंपियनशिप में भावनात्मक जीत दिलाई है। जुलाई 2018 में रोनाल्डो ने इटालियन सीरी ए क्लब जुवेंटस के साथ अनुबंध करके अपने करियर के एक नए चरण की शुरुआत की। रोनाल्डो का जन्म 5 फरवरी 1985 को पुर्तगाल के मदीरा के फुंचल में हुआ था, जो देश के पश्चिमी तट से दूर एक छोटा सा द्वीप है। मारिया डोलोरेस डॉस सैंटोस और जोस डेनिस एवेरो से पैदा हुए चार बच्चों में रोनाल्डो सबसे छोटे हैं। उनका नाम उनके पिता के पसंदीदा अभिनेताओं में से एक रोनाल्ड रीगन के नाम पर रखा गया था। दो, रोनाल्डो बड़े पैमाने पर मजदूर वर्ग के पड़ोस में एक छोटे से टिन की छत वाले घर में बड़े हुए, जहां से समुद्र दिखता था। रोनाल्डो को फुटबॉल के खेल से परिचय उनके पिता के माध्यम से हुआ, जो एक लड़कों के क्लब में उपकरण प्रबंधक के रूप में काम करते थे। उनका प्रारंभिक जीवन कठिनाइयों से भरा था, क्योंकि उनके पिता अक्सर बहुत शराब पीते थे। बच्चों को खाना खिलाने और कुछ वित्तीय स्थिरता बनाए रखने में मदद करने के लिए रोनाल्डो की मां ने रसोइया और सफाईकर्मी के रूप में काम किया। 2005 में जब रोनाल्डो Manchester United के लिए खेल रहे थे, उनके पिता की शराब से संबंधित किडनी की समस्याओं से मृत्यु हो गई। 2007 में उनकी मां स्तन कैंसर से जूझी। पूर्व रोनाल्डो के लिए विशेष रूप से कठिन था क्योंकि वह और उनके पिता करीब थे। युवा एथलीट ने अक्सर अपने पिता पर पुनर्वसन में प्रवेश करने और शराब पीने की समस्या के समाधान के लिए दबाव डाला था। हालांकि उनके पिता ने इस प्रस्ताव को कभी स्वीकार नहीं किया। जब रोनाल्डो 10 साल के हुए, तब तक उनकी पहचान एक असाधारण घटना के रूप में हो चुकी थी। एक ऐसा बच्चा जो फुटबॉल खाता था, सोता था और फुटबॉल पीता था। उनके गॉडफादर फनाओ सूसा ने ब्रिटिश पत्रकारों को याद करते हुए कहा, एक लड़के के रूप में वह केवल फुटबॉल खेलना चाहते थे। उन्होंने आगे कहा, उन्हें खेल इतना पसंद था कि वो खाना खाने से चूक जाते थे या अपने शयन कक्ष की खिड़की से गेंद लेकर बाहर निकल जाते थे। उसे अपना होमवर्क करना था। किशोरावस्था तक आते आते रोनाल्डो की प्रतिभा और किंवदंती काफी बढ़ गई थी। नेशनल दा लिहा दा मदीरा के साथ कार्यकाल के बाद उन्होंने 2001 में स्पोर्टिंग पुर्तगाल के साथ अनुबंध किया।
2001 में, जब रोनाल्डो सिर्फ 16 साल के थे, Manchester United ने उन्हें साइन करने के लिए 12 पाउंड मिलियन से अधिक का भुगतान किया था, उनकी उम्र के खिलाड़ी के लिए एक रिकॉर्ड फीस। रोनाल्डो ने मैनचेस्टर के खिलाफ पुर्तगाल के साथ शानदार प्रदर्शन करके सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लिया था और अपने फुटवर्क और चतुर कौशल से अपने विरोधियों को भी चकित कर दिया था। उन्होंने ऐसी छाप छोड़ी कि कई यूनाइटेड खिलाड़ियों ने अपने मैनेजर से युवा खिलाड़ी को साइन करने की कोशिश करने के लिए कहा, जिसे टीम ने जल्द ही पूरा कर लिया।
रोनाल्डो ने फुटबॉल जगत को निराश नहीं किया। उन्होंने 2004 एफए कप फाइनल में शुरुआत में ही अपना वादा दिखाया, टीम के पहले तीन गोल किए और चैंपियनशिप पर कब्जा करने में मदद की। 2007 में रोनाल्डो ने पाँच साल के 31 पाउंड मिलियन के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। एक साल बाद रोनाल्डो ने फिर से अपने उच्च वेतन को उचित ठहराया जब उन्होंने क्लब के इतिहास में सबसे बेहतरीन सीजन में से एक को आयोजित किया, गोल 42 के लिए फ्रेंचाइजी रिकॉर्ड बनाया और 2008 के लिए FIFA world player of the year का सम्मान अर्जित किया। कुल मिलाकर रोनाल्डो ने Manchester United को तीन प्रीमियर लीग खिताब दिलाने में मदद की।
रोनाल्डो की 2016 की जीत में यूरोपीय चैंपियनशिप, चैंपियंस लीग और क्लब विश्व कप के अलावा यूईएफए और फ्रांस फुटबॉल पत्रिका के व्यक्तिगत पुरस्कार शामिल थे। अगले वर्ष उन्होंने अपने लंबे समय के प्रतिद्वंद्वी मेसी की बराबरी करने के लिए पांचवें बैलन डी और का दावा किया। 10 जुलाई 2016 को रोनाल्डो ने अपने संग्रह में एक भावनात्मक जीत जोड़ी। अपनी राष्ट्रीय टीम के कप्तान के रूप में रोनाल्डो ने पुर्तगाल को फ्रांस के खिलाफ यूरोपीय चैंपियनशिप फाइनल में पहुंचाया।
तीन Ronaldo Spanish model Georgina Rodriguez को डेट कर रहे हैं। इस जोड़े को पहली बार नवंबर 2016 के आसपास सार्वजनिक रूप से एक साथ देखा गया था। जून 2017 में जोड़े ने सरोगेट के माध्यम से जुड़वा बच्चों, एक लड़का और एक लड़की, को जन्म दिया। नवंबर 2017 में रोड्रिग्स ने एक और लड़की के जन्म के साथ अपने परिवार को इस जोड़ा। रोनाल्डो का पहला बच्चा क्रिस्टियानो जूनियर जून 2010 में एक पूर्व प्रेमिका से पैदा हुआ था।
दोस्तों ये थी रोनाल्डो की जिंदगी की कहानी। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड नाइट।